Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Top 10 reaction based questions from our 4th chapter of chemistry जो की है carbon and its compounds. तो बहुत ही easy सा ये chapter है, कुछ ही limited reactions है, वहीं से repeated questions बार-बार पूछे जाते हैं. तो उन repeated questions को जल्दी से देख लेते हैं कि क्या है आखिरकार वो questions. तो सबसे पहला question हमारे पास एक MCQ है, बहुत ही simple question है. The above reaction is an example of. तो यहाँ पर देखो, एक equation यहाँ पर लिखी हुई है, जहाँ पर हमें पता है, यह methane है. तो methane react कर रहा है, chlorine के साथ in the presence of sunlight. और यहाँ पर क्या हो रहा है, CH3Cl, जिसको हम methyl chloride कहते हैं. या फिर IUPAC name की बात करें, तो इसको क्या कहते हैं, chloro-methane. तो chloro-methane बन रहा है, या फिर methyl chloride, इसके साथ HCl यहाँ पर form हो रहा है. तो यह equation जो लिखी हुई है, यह किस type की reaction है? displacement हो रहा है, addition हो रहा है, substitution हो रहा है, या फिर यह double displacement reaction है. तो देखो, displacement reaction में क्या होता है? कि जो जादा reactive हमारे पास metal होता है, या फिर कोई भी element है, वो less reactive वाले को क्या कर देगा? displaced, धक्का मार के बिलकुल बाहर निकाल देगा. जैसे कि zinc react करता है, या iron react करता है, copper sulfate के साथ. अब addition reaction में क्या होता है? कोई भी unsaturated compound होता है, यहाँ पर. unsaturated compound में हम hydrogen को add करते हैं, तो यह unsaturated compound किसमें change हो जाता है? saturated compound में change हो जाता है. substitution में क्या होता है? यहाँ पर replacement होता है. which means हमारे पास कोई एक जो atom है, वो दूसरे atom को जाके simply replace कर देता है. यहाँ पर भी तो वही हो रहा है, यहाँ पर replacement हो रहा है. देखो, अगर मेरे पास CH4 है, तो इस तरीके से उसको मैं represent कर सकती हूँ. chlorine, CL, CL, ऐसे करके लिख सकती हूँ मैं, right? तो यहाँ पर यह वाला जो chlorine atom है, यह एक hydrogen को क्या कर दे रहा है? replace कर दे रहा है. इसकी जगों पर आ जा रहा है, देखो, इस तरीके से. तो यहाँ पर यह chlorine आ गया, तो यह hydrogen बाहर निकल जाएगा, और यह जो hydrogen बाहर निकला, वो इस वाले atom के साथ combine करेगा, और यहाँ पर HCL बन जाएगा. तो यह मेरे पास क्या है? अब देखो, यहाँ पर double displacement reaction आप सभी को बता है, जहाँ पर ions का exchange होता है, उसको हम double displacement कहते हैं, यहाँ पर कहीं पर भी ion का exchange होने रहा है, यहाँ पर ions अच्छल में involved भी नहीं है, यहाँ पर जो atoms हैं, वो जाके replace कर रहे हैं, तो यहाँ पर clearly हमारे पास answer क्या होगा, C substitution reaction, एक addition reaction का भी example यहाँ पर देख लेते हैं, कोई हमारे पास unsaturated compound है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ethane को ले लिया है, इसकी reaction मैंने hydrogen के साथ करी, अब H2 है हमारे पास, इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ न, एच-ेच, यहाँ पर H2 ही है यह, तो यहाँ पर यह reaction होती है, तो यह दोनों ही hydrogen यहाँ चुड़ जाते हैं, addition है न, तो यहाँ पर addition हो रहा है, यह आके चुड़ रहे हैं, add up हो रहे हैं, तो यहाँ पर देखो, यह hydrogen को चिस तरीके से आके add हो जाएंगे, बट यहाँ पे देखो अगर यह दोनों जुड़ गए तो यहाँ पे टोटल पाँच बॉंड हो जाएंगे इस कार्बिन के आसपास इस वाले कार्बिन के आसपास भी पाँच बॉंड क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं हो यहां पे यहां पर का कछ रिप्लेसमेंट हूआ? नहीं यहां पर हमारे पास एक्समेंट आकर जुड़िए छे मैं इसरे लिए हो और रियाक्षिंट को idt के ते हैं ब स्रेद आफ़ी है के सबों रिएक्षिंग जल्डी से हो कम ऐ difficly आंदा हो उतरॉ ठीक है, automatically हमें पता ही है, speed equals to distance upon time होता है, तो अगर speed बढ़ेगी, यानि कि rate of reaction increase होगी, तो किसी भी reaction को complete होने में कम time लगेगा, ठीक है, तो इस तरीके से catalyst क्या है, एक ऐसा substance, जो कि rate of reaction को increase करता है, जल्दी से उसे complete करवा देता है, तो addition reaction भी देख लिया, displacement और double displacement हम first chapter में बहुत detail में पढ़ चुके हैं, तो उसको repeat नहीं करेंगे, अब हम आजाते हैं second question में, second question देखते हैं क्या है, write the name and general formula of a chain of hydrocarbons in which an addition reaction with hydrogen can take place, देखो addition reaction unsaturated में ही होती है, alken में भी होगी और alkyne में भी होगी, आलकेन में addition reaction नहीं होती है, तो यहाँ पर name भी लिखना है, उस chain of hydrocarbons का और general formula भी, तो name क्या होगा, हम alkyne ले ले लेते हैं आपे, alkyne लिख दिया, general formula क्या होगा, CnH2N, अगर आप alkyne लिखोगे, so that is also correct, उसका general formula CnH2N minus of 2 हो जाएगा, ठीक है, तो यह हमने name और general formula दोनों लिख दिया, उसके बाद क्या है, stating the essential conditions required for an addition reaction to occur, write the chemical equation giving the name of the reactant and product of such a reaction, how is an addition reaction different from a substitution reaction, अभी just हमने discuss करा था, तो यहाँ पर देखो, हमें एक chemical equation देनी है, और वो हम already अभी लिख भी चुके थे, कि मेरे पास देखो, यहाँ पर क्या है, इथीन है, इसको हमें पता है, हम क्या कहते है, इथीन कहते हैं, I think यहाँ पर मैंने इथेन बोल दिया था इसको, यह इथीन है और यह इथेन है, ठीक है, confused नहीं होना है, कभी-कभी, मुह से वो निकल जाता है, वट वो अक्चल में होता नहीं है, तो यहाँ पर हमने इथीन लिया है, हमें जो essential conditions हैं, वो भी mention करनी है, तो यहाँ पर देखो, हम catalyst का इस्तिमाल करते हैं, तो वो catalyst वाली condition आप यहाँ पर लिख दोगे, यहाँ पर hydrogen है, इस तरीके से, ठेक है, तो यह हमाय पास क्या है, इथेन है, तो यहाँ पर addition हुआ, यहाँ पर जो hydrogen के atoms थे, वो आके जुड़ गए, जो unsaturated compound था, वो किसमें change हो गया, एक saturated compound में change हो गया, ठेक है, तो यहाँ पर देखो, essential conditions क्या है, सबसे पहले hydrogen के साथ reaction हो रही होगी, second यहाँ पर हम catalyst का इस्तमाल कर रहे होंगे, catalyst, nickel, platinum, palladium, इन तीनों में से कोई सा भी हो सकता है, उसके बाद name of the reactant and product, दोनों हमने लिखे, how is an addition reaction different from a substitution reaction, तो addition reaction में क्या हो रहे है, add हो रहे है, atoms जाके, और substitution reaction में substitute हो रहा है, अब आप कहोगे, यह तो बस वो words लिख दिए, तो इसको थोड़ा सा detail में भी आपको explain करना पड़ेगा, कि addition reaction में क्या हो रहा है, कोई भी replacement नहीं हो रहा है, यहाँ पर no replacement is taking place, the atoms are directly getting added up to that particular compound, जैसे कि इस case में हुआ, यहाँ पर देखो, इसमें क्या हुआ, जो हमारे पास hydrogen atoms थे, वो इधर पर आके directly add up हो गए, जो double bond था, वो single bond में change हो गया, जबकि अगर मैं substitution reaction की बात करूँ, तो यहाँ पर replacement होता है, यहाँ पर replacement होता है, एक atom, दूसरे atom को जाके replace करता है, तो बस यही चीज़ आपको यहाँ पर note भी करनी है, लिखनी है, कि addition reaction में atoms जाके add up हो रहे हैं जबकि substitution where replacement हो रहा है atoms का, ठीक है, तो बस यह चीज़ आपको mention करनी है, first part हम कर चुके है, second part है, write the structure of benzene, तो यह तो बहुत ही simple सा है, benzene का structure देखो इस तरीके से होता है, generally हम benzene को ऐसे represent कर सकते हैं, थोड़ा detail में बनाएंगे, तो यहाँ पर देखो 6 कार बनाते हैं, इस तरी definite double bonds होते हैं, यहाँ पर अगर double bond आएगा, तो फिर वो यहाँ आएगा, फिर यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा, ठीक है, अब देखो 3 bond हो चुके हैं, तो एक और bond यहाँ पर आएगा और वो bond किसके साथ होगा, hydrogen के साथ, तो इसका formula क्या होता है, C6H6, और इस तरी वाला पार्ट आपको समझ में आगया होगा, दूसरा तो बहुत ही simple सा था, अब आचुके हैं, हम third question में, third question कुछ बड़ा सा लग रहा है, देखते हैं, क्या है, a compound X is formed by the reaction of carboxylic acid, एक carboxylic acid का इस तरीके से formula हमें given है, और एक compound X है, जो की form हो रहा है by the reaction of this carboxylic acid with an alcohol in the presence of a few drops of H2SO4, तो आप समझ गए होगे ये क्या है, अगर carboxylic acid alcohol के साथ react करता है, तो हमेशा एक ester बनता है, तो ये X definitely एक ester होगा, ठीक है, the alcohol on oxidation with alkaline KMNO4 followed by acidification gives the same carboxylic acid as used in this reaction, अब हमें पता है, अगर मेरे पास कोई भी alcohol है, उसमें same number of carbon atoms होने चाहिए, तभी जाके, वो यही वा carboxylic acid देगा, विच मीज अगर इसमें 2 carbon atoms हैं, तो इस alcohol में भी 2 carbon atoms होने चाहिए, विच मीज हमें पता चल गया, C2H5OH ही होगा, वो ethanol होगा, इसका अगर मैं oxidation करूंगी, तो मुझे same यही वाला carboxylic acid मिल जाएगा, उसके बाद next क्या है, यहाँ पर इतना तक हो गया था हमा पहले esterification वाला लिख लेते हैं, यह जो हमें given था, CH3COOH, obviously यही carboxylic acid होगा, इसको क्या लिखा हुआ था, C2H4 and O2, तो देखो H4 and O2, तो यह मेरे पास carboxylic acid है, उसके बाद C2H5OH, आज पता नहीं क्या हो रहा है, यह मिटने में ही लगा है, कोई बात नहीं, हम भी बार- तो उसके बाद यहाँ पर क्या बनता है, CH3, यहाँ पर आज कुछ जादा ही अजीब चीज़े हो रही है, कोई बात नहीं हम, next slide ले ले लेते हैं, और यह change कर लेते हैं, वापस से लिखेंगे, ठीक है, तो यह है CH3COOH, इसकी reaction हो रही है, C2H5OH के साथ, और यहाँ पर H2SO4 की presence में reaction हो रही है, क्या बनेगा, CH3COOC2H5 plus H2O, ठीक है, तो यह मेरे पास क्या बना, देखो, यह ester बना, तो यही मेरे पास क्या है, XB है, तो यह, अच्छा, XA ही था न, हाँ, ठीक है, तो यह मेरे पास वो carbox लेक acid है, C2H5OH, alcohol के साथ इसने reaction करी, in the presence of sulfuric acid, और यहाँ पर ester बन गया, और इसका name क्या होगा, इसका name होता है, Ethyl Ethenoate, ठीक है, तो Ethyl Ethenoate है, इसका name, अब यहाँ पर सबसे पहली वाली reaction हमने लिख दी है, उसके बाद इस alcohol में, कौन सा alcohol है, देखो, इस वाली slide को हम कर देते हैं, delete, यह वाला, यह वाली slide, ठीक है, तो यहाँ पर द O7 के साथ, इसका हम क्या करेंगे, oxidation करेंगे, देखो, यहाँ पर क्या लिखा हुआ था, कि हम alkaline KMNO4 यहाँ पर add कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखो, क्या होगा, यहाँ पर यह oxidize हो जाता है, इसका oxidation हो जाता है, यह किसमें बदल जाता है, यह इसी वाले carboxylic acid में बदल जा है, और complete oxidation में हमेशा क्या बनेगा, complete oxidation में हमेशा ही हमारे पास carboxylic acid बनेगा, और इसी का अगर आप combustion कर रहे होते हैं, विच मीज डिरेक्ली इसकी reaction अगर oxygen के साथ होगी न, तो उस case में यहाँ पर CO2 and H2O बनेगा, तो जो words है न, वो काफी important है, partial oxidation अगर लिखा है, तो aldehyde बनेगा, complete oxidation अगर लिखा हुआ है, तो carboxylic acid बनेगा, combustion अगर हो रहा है, या फिर oxygen के साथ reaction हो रही है, ऐसा लिखा है, तो CO2 and H2O प्लस यहाँ पर heat and light form होगी, ठीक है, तो बहुत simple था यह वाला question, यह वाला part हम कर चुके हैं, अब यहाँ पर name और structure देना है, तो name क्या है, उस carboxylic acid का ethnoic acid, यहाँ पर लिख देती हूँ, ठीक है, तो this is ethnoic acid, और structure क्या है, तो structure बना लेते हैं, CH3, तो यहाँ पर CH3 आ गया, C double bond OOH, ठीक है, तो यह carboxylic acid आ गया, फिर alcohol, alcohol क्या है देखो, C2H5OH, या फिर इसे मैं और क्या लिख सकती हूँ, CH3, CH2OH भी लिख सकती ह है, तो यहाँ पर दो carbon आ गया, यहाँ पर OH आ गया, और बाकी सारे ही यहाँ पर क्या है, hydrogen है, ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर हमने यह चीजे represent कर ली है, और compound X, इसका name भी हम लिख चुके है, इसका name क्या है, ethnoate, यहाँ पर इसका भी लिख लो, this is ethanol, यहाँ पर इसको double bond O, O, और यहाँ पर CH2CH3, ठीक है, यह जो है न, C2H5, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, CH2CH3, इस तरीके से हम इसको represent कर सकते हैं, पूरा इसका structure, ठीक है, तो यह हमारे पास क्या है, this is the ester, तो इसको हमने अच्छे से यहाँ पर represent कर दिया है, we also had to write the reactions, तो reactions भी हमने लिखी है तो सबसे पहली reaction हमारे पास कौनसी वाली है, सबसे पहली reaction यह है, जहाँ पर ester बनता है, उसके बाद कौनसी reaction हमने लिखी, उसके बाद हमने यह reaction लिखी, जहाँ पर oxidation हो रहा है, तो I think this question is clear, बहुत easily आपको सारी ही reactions भी समझ में आ गई होंगी, और बाकी चीजे भी, क्यू reaction involved, बहुत ही सिंपल, देखो, जब ethanol react करेगा, sodium के साथ तो एक gas evolve होगी, तो पहले लिख लेते हैं, C2H5OH, यह sodium के साथ अगर react करेगा, तो क्या बनेगा, C2H5ona बनेगा, और hydrogen gas यहाँ पर release होती है, तो इसको हम properly balance कर लेते हैं, इस तरीके से, तो कौनसी gas evolve हुई, तो H2 यान is evolved, ठीक है, then write the balanced chemical equation of the reaction, तो यहाँ पर हमने, जो reaction है, वो भी लिख दी, अगर test पूछा जाता, तो आपको पता है, हम यहाँ पर burning candle लेके आएंगे, और burning candle हम इस gas के थुरू जैसे ही लेके आएंगे, सो इट विल burn with a pop sound, तो यह चीज़े भी आपको ध्यान देनी हैं, के चीज़े include हो सकती हैं, वो भी आपको बताते जा रही हूँ, तो यह सारी चीज़े note down करते जाओ, इसके अलावा एक और चीज़ यहाँ पर से पूछ ली जा सकती है, कि यहाँ पर अगर यह reaction हो रही है, तो यहाँ पर जो हमारे पास ethanol है, इसका क्या nature बहार आ रहा है इस reaction से, this is also a very important question, तो यहाँ पर यह nature बहार आ रहा है, कि जो ethanol है, कहीं न कहीं वो भी थोड़ा बहुत acidic है, क्यूंकि हमें पता है, जब ही भी कोई metal react करता है, acid के सार, तो क्या बनता है, सबसे पहले salt बनता है, और hydrogen gas यहाँ पर release होती है, यह मेरे पास salt है और यह hydrogen है, तो विच म कहीं यह हमारे पास acidic character शो कर रहा है, इसके अलावा इसका name भी पूछ लिया जा सकता है, तो यह क्या है, this is sodium ethoxide, ठेक है, this is sodium ethoxide, तो यह सारी ही चीजे ध्यान देनी है, अब चलो, अगले question में बढ़ जाते हैं, एक हमारे पास क्या है, saturated organic compound है A, जो की belong करता है to the homologous series of alcohols, which means A हमारे पास alcohol है, इस A को अगर मैं heat करूंगी with concentrated sulfuric acid at 443 Kelvin, it forms an unsaturated compound B, with the molecular mass 28U, the compound B on addition of one mole of hydrogen in the presence of nickel changes to a saturated hydrocarbon C, तो A, B, C, इन तीनों को ही हमको क्या करना है, सबसे पहले identify करना है, तो देखो equations लिखेंगे, तो identification भी हो जाएगा, एक saturated organic compound है, यह जो A है, यह alcohol है, हमें पता है, इसका अगर मैं H2SO4 के साथ dehydration करती हूं, तो क्या बनता है, alkyl, तो यहाँ पे मैं clearly लिख देती हूं, C2H5OH, यह मेरे पास क्या है, ethanol है, इसका मैं dehydration करूंगी, H2SO4 के साथ, और temperature कितना है, 443 Kelvin, तो यह C2H4 में change हो जाता है, H2O यहाँ से बाहर निकल जाता है, जो sulfuric acid है, यह एक dehydrating agent है, तो इस molecule से पानी यह बाहर निकाल देता है, यहाँ पे देख भी सकते हूं, यह जो पानी है, यह बिलकुल बाहर निकल चुका है, ठीक है, और यह मेरे पास क्या है, इस इथी, तो alcohol का dehydration करोगे, तो आपको alkene मिलेगा, और इस equation से भी हमें पता चल गया, हमने लिख दी, तो यहाँ पे clearly A यह है, और B क्या होगा, यह, ठीक है, अब इन्होंने क्या लिखा, यह जो B बना, इसका molecular mass 28 atomic mass unit है, वो भी हमें verify करना पड़ेगा, maybe कोई और alcohol हमें ले है, है न, तो यहाँ पे 12 plus hydrogen का कितना होता है, 1, तो यह कितना हो गया, 24 plus 4, कितना हो गया, total 28 U ही हो गया, तो which means, यहाँ पे हमने जो लिखा हुआ था, वो बिल्कुल सही लिखा था, कि यहाँ पे A हमारे पास क्या है, ethanol है, इसको लिख भी दो, A ethanol है, और B मेरे पास क्या है, इथीन है, तो यह वाली reaction तो हमने लिख दी, फिर देखो यह जो B है, इसका addition reaction करवाएंगे hydrogen के साथ, तो यहाँ पे एक saturated hydrocarbon मिल जाएगा, जो कि बहुत simple सा है, देखो, C2H4 आपको पता है, इसमें अगर मैं hydrogen को जोड़ूंगी, nickel, platinum, palladium, इन सब की presence में, तो addition reaction होगी, यह directly जाके add up हो जाएगा, तो यहाँ पे मुझे क्या मिल जाएगा, ethane, तो which means C क्या है मेरे पास ethane, यह ethane से बदल के, किसमें change हो गया, ethane में, तो यहाँ पे देखो, अब question देख लेते हैं, एक बार अच्छे से क्या था, identify करना था, कर लिया, A मेरे पास क्या है, ethanol है, यह किसमे बदला, यह ethane में बदला, और C ethane है, ठेक है, next, write the chemical equation showing the conversion of A into B, तो यहाँ पे आप यह वाली लिखोगे, A into B, हमने कैसे change करा था, A को B में, तो यह second वाले का answer हो जाएगा, ठेक है, A into B, यह यहाँ पे change हो गया, what happens when compound C undergoes combustion, आप देखो, यहाँ पे हमें answer करना पड़ेगा, जो C था, वो क्या है, C to H6 है, अब यहाँ पे इसका, अगर मैं combustion करूंगी, तो क्या बनेगा, combustion में oxygen के साथ reaction होती है, कोई साभी आप hydrocarbon ले लो, अगर उसका combustion करोगे, हर case में CO2 and H2O ही form होगा, तो हमें यहाँ पे बस इसे balance करना है, what happens, तो आप लिख दोगे, we see that carbon dioxide and water is formed with a large amount of evolution of heat and light, तो heat evolve होती है, और light energy भी हमें देखने को मिलती है, अब इसको balance कर लो, यहाँ पे 2 carbon है, 2 हो गए, hydrogen 6 है, इसे पे मुझे 3 लिखना पड़ेगा, तो यह सही से balance होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे 4 plus 3, 7 हो गया, और यहाँ पे है नहीं, तो इसको हमें और कुछ देख यहाँ पे oxygen हमें कराने है, balance है, तो यहाँ पे अगर मैं 4 लिख दू, तो क्या यह balance हो पाएगा, वो हमें देखना पड़ेगा, यहाँ पे कितने हो जाएंगे, देखो यह 8 हो जाएंगे, और यहाँ पे 6 है, तो यह balanced नहीं होगा, इन दोनों का हमें same same number लाना पड़ेगा, यहाँ पे मैं 2 लिख देती हूँ, तो यहाँ पे 12 हो जाएंगे, यहाँ पे मैं 12 ला सकती हूँ न, यहाँ पे हम क्या करेंगे, 4, sorry 4 जो लिख रही हूँ मैं यहाँ पे गलत हो गया है, यहाँ पे 12 लाने हैं तो 6, ठेक है, तो 6 H2O हो गया, अब देखते हैं, carbon भी 4 हो चु देखने पड़ेंगे, 4 into 2, 8, प्लस यह 6, कितने हो गए 14, तो यहाँ पे मैं क्या लिख दूँगी, 7, तो इस तरीके से इस equation को हमने balance कर लिया है, और क्या product बन रहा है, वो भी हमने बता दिया है, product CO2 and H2O है, इसके साथ heat and light energy यहाँ पे evolve होगी, एक industrial application मुझे बताना है, hydrogenation reaction का, बहुत ही simple सा है, अगर हमें vegetable oils को change करना है, vegetable घी में, तो यह इसका industrial application होता है, जिसमें हम hydrogenation reaction, यानि की addition reaction का इस्तमाल करते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखो, यह जो reaction थी, C2H4 plus H2, और यहाँ पे, यह किसमें change हो जा रहा है, इसको सही से लिख देते हैं, this is H2, यह change हो जा होते हैं, और यहाँ पे industrial application क्या होगा, यहाँ पे लिख देती हूँ, to obtain vegetable घी, to obtain vegetable घी from vegetable oils, ठीक है, अब यहाँ पे यह जो vegetable oils है, यह क्या होते हैं, हमारे पास unsaturated होते हैं, और जो vegetable घी है, वो क्या होता है, वो saturated होता है, तो यह चीज आपको यहाँ पे mention करनी है, इंडस्ट्रिल application कभी भी पूछा जा सकता है, तो आपको यह चीज मेंशन करनी है, screenshot ले सकते हो, या note down कर लो, जल्दी से copy में, फिर name the products formed when compound A reacts with sodium, compound A क्या था हमारे पास, सबसे पहला वाला C2H5OH, अगर यह sodium के साथ react करेगा, तो अभी हमने देखा था, sodium ethoxide बनेगा, इसके साथ hydrogen gas यहाँ पर evolve होगी, तो balance हमने इसको कर लिया, इस तरीके से यहाँ पर represent कर लिया है, तो यहाँ पर we had to name the products, तो क्या-क्या products है, एक है हमारे पास sodium, ethoxide, और दूसरा है हमारे पास hydrogen, ठीक है, तो sodium, ethoxide and hydrogen, तो यह भी हमने कर लिया है, next यहाँ पर question देख लेते हैं, sixth question, an acid X and an alcohol Y react with each other in the presence of an acid catalyst to form a sweet smelling substance Z, क्या आप लोग को नहीं पता किये क्या है, अभी हमने equation करी थी ना, बस वही है, X मेरे पास क्या है, CH3COOH carboxylic acid, Y मेरे पास क्या है, C2H5OH, तो यहाँ पर हमारे पास ethnoic acid है, ethanol के साथ यह react कर रहा है, और यहाँ पर Z बना दे रहा है, जो की est है, वो ही है, हमारे पास sweet smelling substance, CH3COOC2H5, और इसके अलावा पानी H2O बनता है, तो XYZ, तीनो ही हमने identify कर लिए है, तो सबसे पहले identify ही करने थे, तो हमने सबसे पहले identify कर लिए, write the chemical equation for the reaction involved and name it, तो यहाँ पर name क्या है, इस equation का, इसको हम कहते है, esterification reaction, तो लिख देते हैं, this is an esterification reaction, we also mentioned this equation, यहाँ पर बीच में H2SO4 भी लिख दो, क्योंकि यह acid catalyst का भी हम इस्तमाल करते हैं, generally catalyst को हम उपर ही लिखते हैं, equation के, तो यहाँ पर लिख लो H2SO4, यह arrow के उपर लिखते हैं, तो इस तरीके से हमने लिख दिया है, तो chemical equation लिख ली, name कर लिया, next क्या है, इ uses back the alcohol Y and sodium ethenoid, तो यहाँ पर Z की reaction, यानि कि इसकी reaction अगर मैं sodium hydroxide के साथ करूँगी, तो क्या बनेगा, देख लेते हैं, CH3, COO, C2H5, अगर यह sodium hydroxide के साथ react करता है, तो आपको पता है, इस process को हम क्या कहते हैं, saponification reaction कहते हैं, तो यहाँ पर CH3, COona बनता है, और इसके अलावा C2H5OH, यह हमारे पास R, C, O, O, N, A, इस टाइप का बना है न, और यह हमारे पास general formula होता है, इसलिए इस reaction को हम saponification reaction कहते हैं, तो देखो sodium ethenoid बना, और यह जो हमारे पास Y था, वो हमको वापस मिल गया, वही यहाँ पर भी लिखा हुआ है, sodium ethenoid और Y alcohol मुझे मिल गया, write the chemical equation for the reaction involved and name it giving justification for the name, यहाँ पर इसका नाम esterification reaction क्यों है, because यहाँ पर ester form हो रहा होता है, after the reaction of acid with the alcohol, यहाँ पर इस reaction का name क्या है, अभी मैंने आपको बताया, saponification reaction, because the sodium salt of carboxylic acid, यही पर लिख लेते हैं, because the sodium salt of carboxylic acid is formed, और sodium salt of carboxylic acid ही क्या कहलाता है, तो this reaction is known as a saponification reaction, because the product is sodium salt of carboxylic acid, which is the soap, ठीक है, जो long chain carboxylic acid के sodium salts होते हैं, वो हमारे पास soap सी होते हैं, जैसे कि एक example देख लो, C17H35COONA, यह बार soap जो हम इस्तेमाल करते हैं, उसी का component होता है, इसको हम sodium stearate कहते हैं, example भी कभी अगर पूछ लिया जाए, तो आप mention कर सकते हो, I think यहाँ पर जित्ती equations थी, सब आपको समझ में आ गई होंगी, तो आगे बढ़ जाते हैं, 7th question, we have to write the chemical equations for the following, सबसे पहले है, combustion of methane, तो बहुत simple है, रेखो, methane का combustion अगर मैं करूँगी, तो CH4 react कर रहा होगा, oxygen के साथ, क्या form होगा, मैंने आपको अभी बताया था, कोई भी hydrocarbon है, combustion होगा, तो क्या बनेगा, CO2 and H2O, इसके साथ-साथ आप चाहो, तो यहाँ पर heat and light भी mention कर सकते हो, तो हमने लिख दिया, अब balancing देख लेते हैं, hydrogen देखो, 4 है यहाँ पर न, तो यहाँ पर भी 4 होने पड़ेंगे, और यहाँ पर oxygen केते हो गए 4, तो यहाँ पर भी 4 होने पड़ेंगे, इस तरीके से हमने equation लिख दी, oxidation of ethanol, ethanol क्या होता है, C2H5OH, अभी हमने कहा था, हम alkaline KmNO4, या फिर acidified K2Cr2O7 का इस्तिमाल कर सकते हैं, इसके oxidation में, और oxidation यहाँ पर जैसे ही होता है, तो यह जो alcohol होता है, यह carboxylic acid में बदल जाता है, तो CH3COOH, यहाँ पर form हो जाएगा, फिर है hydrogenation of ethene, तो यह तो बहुत ही simple है, ethene होता है C2H4, hydrogenation हो रहा है, तो hydrogen के साथ reaction होती है, nickel या platinum, या palladium का आप इस्तिमाल कर सकते हो, और यह directly ethene में बदल जाएगा, तो chemical equations लिखना तो बहुत simple है, अगर यह आ गए तो तीन नंबर मुफ्त के, यहाँ पर दो और हैं, तो पांच नंबर मिल गए हमको मुफ्त के, esterification और saponification हमने जस्ट अभी reactions लिख रखी है, एक और बार लिख लेते हैं, जितने बार आप खुद भी लिखोगे ना, उतनी जादा practice होगी, यहाँ पर H2SO4 की presence में reaction हो रही है, ester बन जाता है, CH3COOC2H5, प्लस यहाँ पर जो H2O है, वो बाहर निकल जाता है, saponification में हमने कहा, यही जो ester है, यह react करता है एक alkali के साथ, जैसे की sodium hydroxide, और यहाँ पर सबसे पहले, sodium ethenoate बनेगा, और alcohol वापस मिल जाएगा, तो C2H5OH यह हमको वापस मिल गया, तो यह reactions भी आप note down कर लो, बहुत ही simple reactions है, next 8th question पर आचुके हैं, बहुत बड़ा-बड़ा सा question है, बट हम देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो हमें पता चल रहा है, बहुत ही simple है, उसके बाद, a compound A, molecular formula उसका यह है, ठीक है, चलो, molecular formula हमें पता चल गया है, कि इसका क्या है, reacts with sodium metal to form compound B, and evolves a gas which burns with a pop sound, हमें पता है, यह gas definitely hydrogen होगी, A का हम कुछ कह नहीं सकते हैं, क्योंकि यह molecular formula हमाई पास थोड़ा बड़ा सा है, अब उसके बाद, the compound A, on treatment with alcohol C, ठीक है, तो यहाँ पे एक C alcohol भी है, found in beer, in presence of concentrated sulfuric acid, forms a sweet smelling compound D, जिसका molecular formula यह है, देखो, यहाँ पे कितने carbon मुझे दिख रहे हैं, यहाँ पे मुझे 5 carbon दिख रहे हैं, और यहाँ पे 3 carbon थे, और यह हमारे पास है क्या, यहाँ पे ठीक है, यह gas evolve हो रही है यहाँ पे, तो यह हमारे पास, एक alcohol होगा, ठीक है, alcohol C है, और A क्या होगा, carboxlic acid, so this is a carboxlic acid, यह हम कह सकते हैं, क्यों कह सकते हैं, क्योंकि अगर A मेरे पास carboxlic acid होगा, तब ही जाके वो C alcohol के साथ react करेगा और क्या बनाएगा और उस case में ये बना रहा होगा हमारे पास ester ठीक है और यहाँ पर B जो है वो तब form होगा जब A की reaction होगी sodium के साथ तो सबसे पहले लिख लेते हैं देखो C3H6O2 हमें चेक भी करना पड़ेगा जो भी हम formula लिख रहे हैं क्या वो इसको satisfy कर रहा है या नहीं तो यहाँ पर देखो 3 carbon का carboxlic acid क्या होगा CH3 CH2 सही से लिख लेते हैं इसे COOH obviously यही होगा है ना तो मैं कह रही हूँ यह A है अब इसको check भी करते हैं देखो 3 carbon है 3 carbon है hydrogen कितने है 3, 4, 5, 6 6 हैं बिल्कुल सही oxygen 2 है yes oxygen 2 है तो which means A compound definitely यह होगा और इसका name क्या है यहाँ पर बगस 3 carbon है तो यह propanoic acid होगा तो A मेरे पास क्या है propanoic acid हमने कहा यह जैसे ही react करेगा sodium के साथ तो hydrogen gas evolve होगी और एक compound B बनेगा जो कि क्या होगा CH3 CH2 COONA और यहाँ पर H2 gas क्या हो जाएगी evolve हो जाएगी तो इसको again हमें balance करना पड़ेगा यहाँ पर 2 आ जाएगा इधर पर भी 2 और इधर पर भी 2 तो यह B है अब इसका name क्या होगा because यह propanoic acid था तो यह क्या हो जाएगा हमाए पास उसी का sodium salt है तो sodium propanoate ठीक है जैसे कि CH3 COONA क्या था sodium ethanoate यह क्या हो जाएगा sodium propanoate ठीक है तो I think clear है न spelling से लिखी है propanoate ठीक है तो हमने A और B को identify कर लिया है A का जब treatment होगा C के साथ तो यह बनेगा तो हमें पता है कि A तो definitely यह है और C हमें पता है इसमें 2 carbon होंगे कैसे वो भी हम अभी देखते हैं यह मेरे पास A है इसकी reaction जब C के साथ हो रही है जो कि क्या है एक alcohol है तो एक ऐसा ester बनेगा जिसमें 5 carbon है यहाँ पे और रेड़ी 3 carbon है तो यहाँ पे जो भी alcohol में इसमें कित्ते carbon होनी चाहिए सिर्फ दो तो यहाँ पे C2H5 OH के साथ विच मीज रियाक्शन होगी यहाँ पे देख लेते हैं क्या बनेगा CH3, CH2, COO, C2H5 और H2O यहाँ पे बाहर निकल जाएगा ठेक है तो यह मेरे पास ester बन रहा है Ethyl Ethenoid पहले वाले का नेम था इसका नेम क्या होगा Ethyl Propanoid ठीक है अगर नेम पूछा जाए तो नेम भी यहाँ पे मैं लिख देती हूँ This is Ethyl Propanoid जो main chain होती है वो हमेशा ही हम आखरी में लिखते हैं यह बहुत बार मैं आपको बता भी चुकी हूँ तो इसका नेम है इथाइल प्रोपेनोट तो यहाँ पर देखो यह हमने लिखा A का ट्रीटमेंट हुआ C के साथ इन दी प्रेजन्स ऑफ H2SO4 तो यहाँ पर स्वीट स्मेलिंग सब्स्टन्स बन गया जो की एस्टर है कार्बन पाच है हाइड्रोजन 10 है देख लो 345 एक सब्सक्राइब यहाँ पर कुछ तो गड़बड हुई है तो यह जो फॉर्मुला बना है उसी के अकॉर्डिंग बना है बिल्कुल यहाँ पर कंडेंस्ट फॉर्म जो है वो उसके साथ मैच करता है वो बिल्कुल सही लिखी है उसके बाद on addition of NaOH to A it also gives B and water अब जब मैं NaOH को add करूंगी A में A क्या था मेरे पास यह था तो add कर देते हैं CH3 CH2 COOH NaOH जैसे ही मैं add करूंगी तो मुझे पता है CH3 CH2 COONA बनेगा और पानी H2O तो यहां पर देखो यह बन रहा है यह क्या है B है तो again बिल्कुल सही लिखा था कि यह जो A है यह B और पानी में बदल जाएगा अगर इसकी reaction किसके साथ होगी sodium hydroxide के साथ तो यह भी हमने बिल्कुल सही लिख दिया D on treatment with NaOH अब यह D कहां से आ गया D है यह तो mention भी कर देते हैं साथ के साथ कि यह मेरे पास D है अब D का अगर treatment होगा NaOH के साथ तो यह हमें B और C वापस दे देगा अभी हमने देखी थी यह reaction भी कि अगर मेरे पास यह D है CH3, CH2, COO, C2H5 कोई भी ester है अगर sodium hydroxide के साथ react करता है saponification reaction होती है तो वही reaction यहाँ पर भी लिख देते हैं CH3, CH2, COona plus C2H5 OH तो यह देखो मुझे B और यह क्या था मेरे पास I think this was C तो यह B और C मुझे वापस मिल गए है न तो यह भी हमारे पास बिल्कुल सही चीज है identify करना है A, B, C और D को तो बिल्कुल हमने already identify कर दिया है A यह है, B यह है, C यह है और D यह है उसके बाद chemical equations for the reactions भी हमें यहाँ पर लिखनी है जो कि हम तो बहुत ही चालाक है पहले ही लिख चुके हैं यहाँ पर यह है propanoic acid यह है sodium propanoate उसके बाद यहाँ पर C हमारे पास क्या है C है मेरे पास ethanol ठीक है और यह मेरे पास है ethyl propanoate तो यह सब की सब equations भी हम लिख चुके हैं उसके आगे भी जो भी equations आई थी वो भी लिख दी है और name भी कर दिया है तो I think आपको सारी ही equations समझ में आ गई होंगी इस equation को हम क्या कहेंगे saponification reaction इसको क्या कहेंगे esterification reaction इन reactions का as such कोई भी name specific नहीं है ठीक है अब चलो 9th question में आ जाओ देख लेते हैं क्या given है एक compound है X that undergoes addition reaction with H2 to form a compound Y having molecular mass 30 gram per mole वैसे तो जो equation NCRT में है तो most probably वही आती है बट देखो यहाँ पे changes हुए थे न इसलिए यह जो भी चीज आपको given रहती है न इसके साथ हमें उसको match कराना जरूरी है तो यहाँ पे वैसे तो सबसे पहले में जो हमारे पास in general है C2H4 उसी को लूँगी तो C2H4 H2 के साथ react करेगा निकल प्लाटनम के साथ तो C2H6 बनेगा तो यहाँ पे मुझे यह देखना पड़ेगा क्या इसका molecular mass इतना आ रहा है या नहीं तो check करते हैं 2 x 12 होगा प्लस यहाँ पे 6 है तो 6 x 1 तो 24 प्लस 6 आ गया which is equals to 30 होनी तो यह बिल्कुल सही है विच मीज यही वाली equation मुझे यहाँ पे mention करनी होगी तो जो X compound है वो यह है जो कि क्या है ethene और Y compound यह है जो कि क्या है ethene ठेक है तो यहाँ पे X undergoes addition reaction with hydrogen and it is forming a compound Y जो X है it decolorizes bromine water and burns with a smoky flame smoky flame because यह क्या है unsaturated है तो हमें पता है unsaturated में हमेशा ही sooty flame देखने को मिलती है उस soot का मतलब ही है smoke तो यहाँ पे yes definitely smoky flame देखने को मिलती है we have to identify X and Y and write chemical equations of the reactions involved तो यहाँ पे X और Y को हमने identify कर दिया है and we also have to write the reaction तो reaction भी हमने यहाँ पे mention कर दी है यह जो decolorizes bromine water है यहाँ पे यह आपके syllabus में है नहीं बस simply यही होता है कि हमारे पास जो ethene होता है वो bromine water के साथ react करता है और यह carbon tetra chloride की presence में होता है तो इसका जो color होता है वो disappear हो जाता है क्योंकि यहाँ पे addition reaction होती है bromine आके यहाँ पे जुड़ जाते है इस तरीके से यह आपके syllabus में है नहीं यह ICAC वाले बच्चों के syllabus में है आपके syllabus में है नहीं है तो वो आपको yellow suity flame देता है अगर clean blue flame मिल रही है which means वो एक saturated compound होगा ठीक है तो बस यहाँ तक हो गया है अब हम आखरी सवाल पे आ जाते हैं बहुत simple सा है 10th question how would you bring the following conversions तो यह कुछ conversion वाले question है ethanol को अगर मुझे change करना है ethene में तो मुझे पता है यहाँ पे dehydration करना पड़ेगा very simple देखो ethanol C2H5OH है यहाँ पे dehydration करेंगे H2SO4 की presence में तो C2H4 यहाँ पे form हो जाता है और पानी यहाँ पे से बाहर निकल जाता है ठेक है तो यहाँ पे यह जो मेरे पास ethanol था यह किस में बदल गया ethene में तो process का name क्या है that is dehydration उसके बाद propanol को मुझे propanol एक acid में बदलना है तो यह भी बहुत ही simple है propanol देखो CH3 CH2OH यहाँ पे इसका क्या करा देंगे यहाँ पे CH3 CH2 COOH यह बनेगा और इसको हम क्या कहते हैं यह है हमारे पास propanolic acid तो propanol किसमें change हो गया propanolic acid में तो इतने ही हमारे पास थे questions top 10 जो की reaction based हैं यह सब के previous years में आए हुए है clearly यहाँ यह mentioned है तो यह सारे ही questions बहुत जादा important है तो इनको बहुत अच्छे से आप सभी practice करना आज की वीडियो के लिए इतना ही काफी है बाकी chapters भी already uploaded हैं तो आप बाकी chapters को भी definitely check करना और हम मिलेंगे हमारी next video में till then bye everyone take care and all the very best